तो hey guys welcome again. So JavaScript की इस वीडियो सीरीज में हमने लास्ट वीडियो में जो है prototype chain के बारे में जो है स्टडी किया था। सो आई होप आपको वो कंसेप्ट जो है क्लियर होगा और आप उस पर प्रैक्टिस किए होंगे। अब हम इनसे आगे बढ़ेंगे और आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है बेसिकली prototype के कुछ और कंसेप्ट के बारे में जो है बताऊंगा, जिसको जो है आप ऑलरेडी पहले से जानते हो, लेकिन स्टिल हमें उन चीज़ों को जो है डिस्कस करना है। सो क्या है मेरा वो टर्म्स और क्या चीज़ मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, चलिए उनके बारे में जो है हम डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आप लास्ट वीडियो को देख के आ रहे हैं तो आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि JavaScript के अंदर जो है everything act like a object, मतलब जो भी चीज़ आप जो है क्रिएट करते हो वो कहीं ना कहीं से जो है ऑब्जेक्ट से जो है कनेक्ट होता है। सो ऑलमोस्ट हम ये कहते हैं कि JavaScript के अंदर जो है हर चीज़ जो है एज ए ऑब्जेक्ट ट्रीट होता है। आप अगर JavaScript के अंदर कोई एरे भी क्रिएट करते हो तो वो जो है हमारा कैसे ट्रीट करेगा, तो वो जो है हमारा एज ए ऑब्जेक्ट ट्रीट करता है। सो, याद कीजिए आपने एरे पे जो है बहुत सारे जो है इनबिल्ट फंक्शन को जो है यूज किया, जैसे मैप, पॉप, देन फिल्टर। तो ये सारे जो फंक्शन है इसको आप कैसे एसेस करते थे। सो, आप याद कीजिए आप एसेस करते थे तो डॉट लगा के, जो भी आपका एरे है उसमें कोई अगर फंक्शन यूज करना चाहते हो तो एरे का नाम देन जो है डॉट यूज करोगे। और अगेन अभी हमने कुछ वीडियो पहले भी देखा है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है उससे अगर हमें कोई प्रॉपर्टी एसेस करना है तो इन जनरल जो है हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट का नाम और देन जो है डॉट यूज करते हैं। सो ये जो डॉट है ये वही डॉट है जो कि हमें ऑब्जेक्ट के मिल आ, वैसे जो है मिलता है। सो आई थिंक इससे हमें आइडिया लग सकता है कि जो हमारा एरे होता है बेसिकली वो भी जो है हमारा एक ऑब्जेक्ट के तरह ही ट्रीट होता है, क्योंकि ऑब्जेक्ट से अगर हमें कोई प्रॉपर्टी एसेस करना है तो इन जनरल हम ज़्यादातर जो है यही डॉट वाला जो ऑप्शन है इसी को यूज करते हैं। आप जो ब्रैकेट के थ्रू भी जो है कर सकते हो, जो कि हमने देखा है, लेकिन ज़्यादातर जो है हम डॉट ऑप्शन को जो है यूज करते हैं। सो, अभी इस टर्म्स को समझने के लिए कि बेसिकली हमारा जो इन एरे होता है बिहाइंड द सीन बेसिकली क्या हो रहा होता है वो चीज़ समझने के लिए हम यहाँ पे जो है एक छोटा सा जो है एरे बनाते हैं। सो लेट्स अज्यूम इनपुट्स नाम का हमारे पास एरे हैं और अगर इस एरे को देखोगे तो इसमें जो है हम कुछ एलिमेंट जो है स्टोर करा लेते हैं। सो, यहाँ पे जो है हमने एक एरे क्रिएट किया है और अगर ये एरे ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर रहा है JavaScript के अंदर, तो हमने अभी देखा था कुछ वीडियो पहले ही कि कोई भी अगर ऑब्जेक्ट है तो उसके पास जो है prototype होगा और prototype अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का चेक करना है तो उसके लिए जो है हमारे पास अंडरस्टूड अंडरस्टूड proto नाम का जो है एक प्रॉपर्टी है। सो, अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कंसोल कराता हूँ क्या। सो, इनपुट्स अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसके पास जो एक प्रॉपर्टी होना चाहिए। सो, उस प्रॉपर्टी को हम कैसे यूज करेंगे, अंडरस्टूड डॉट के साथ अंडरस्टूड अंडरस्टूड और proto, सो proto और अंडरस्टूड अंडरस्टूड। सो ये जो हमारा proto है बेसिकली ये क्या बताता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है और उसके पास जो कोई prototype है तो वो जो है हम चेक कर पाएंगे इस प्रॉपर्टी की मदद से। सो अभी चलते हैं अपने कंसोल पे और जब अगर आप कंसोल पे आओगे तो यहाँ पे आपको जो है prototype दिखेगा और ये जो prototype है बेसिकली देखो तो ये हमारा कंस्ट्रक्टर prototype है। सो, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये हमारा कंस्ट्रक्टर prototype है। सो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने ऑब्जेक्ट को बनाना सीखा है, ऑब्जेक्ट बनाए हैं हमने दो तरीके से बनाए, one is the object literal और one is the constructor function. So object literal के अंदर जो है हमारा prototype किस तरीके से बिहेव करता है और कंस्ट्रक्टर फंक्शन की मदद से अगर हम कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो कैसे हमारा ट्रीट करता है prototype, ये चीज़ें हमने ऑलरेडी लास्ट के कुछ वीडियो में जो है देखा है। सो, अगर कोई कंस्ट्रक्टर फंक्शन की मदद से ऑब्जेक्ट बनता है तो उसके अंदर जो है कंस्ट्रक्टर नाम के प्रॉपर्टी के अंदर जो है बेसिकली उस फंक्शन का जो है पूरा डिटेल होता है। सो, यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो जो अभी हमने prototype देखा है अपने एरे का, सो उसके अंदर जो है कंस्ट्रक्टर के सामने हमें एरे दिख रहा है और ये जो एरे है बेसिकली आप देखो तो ये हमारा फंक्शन है। सो, इसका क्या मतलब हुआ कि जब कभी भी अगर आप कोई एरे क्रिएट करते हो तो बिहाइंड द सीन जो है उस एरे के लिए एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन है। सो, वो जो एरे आपने जो एरे क्रिएट किया है वो बिहाइंड द सीन जो एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन को जो यूज कर रहा होता है। सो, ये जो है हम यहाँ पे समझ सकते हैं। अगर ये कंस्ट्रक्टर फंक्शन को यूज नहीं करता तो कंस्ट्रक्टर के जगह जो सिंपली यहाँ पे ऑब्जेक्ट होता। सो, इसके ऊपर भी अभी जो है अब देखो ये कंस्ट्रक्टर जो फंक्शन है अभी यहाँ पे जो कंस्ट्रक्टर है ये जो है हमारा prototype आया है जो भी हमने अभी क्रिएट किया है, राइट, जो भी एरे क्रिएट किया है। अभी इस कंस्ट्रक्टर का भी एक prototype होगा। सो अगर वो चेक करना है तो नीचे आओगे तो देखो ये हमारा वो prototype है। सो ये कंस्ट्रक्टर का हमारा prototype है और यहाँ पे अगर इसको एक्सपेंड करोगे तो अगेन अभी आप यहाँ पे ये सारे वो प्रॉपर्टी है जो कि आपके हायरार्की के अंदर जो हमारा prototype chain बनता है उसके टॉप मोस्ट पे जो ऑब्जेक्ट होता है जो कि टॉप मोस्ट पे होता है आपके हायरार्की के अंदर, तो उस ऑब्जेक्ट का सारा प्रॉपर्टी जो है हमको देखने को मिलेगा। सो अगर आप कोई भी एक एरे सिंपल सा भी एरे क्रिएट करते हो JavaScript के अंदर तो तीन चीज़ें होती है हायरार्की हमारा किस तरीके से बनता है। तो सबसे लोएस्ट में जो है आपका वो एरे होगा, सो वो एरे होगा, देन उसका जो है एक कंस्ट्रक्टर prototype होगा, कंस्ट्रक्टर जो है उसके लिए एक prototype होगा और वो prototype का भी एक और prototype होगा जो कि टॉप पे होगा जो कि हमारा ऑब्जेक्ट है। और इसको अगर आप चेक करोगे तो ये हमारा वो ऑब्जेक्ट है, राइट। तो आपको ये समझ में आया कि किस तरीके से जो है हमारा एरे कन्वर्ट होता है prototype में। स्टिल यहाँ पे आप चेक करोगे तो कई सारे आपको जो है यहाँ पे इनबिल्ट फंक्शन मिलेगा जिसको हमने ऑलरेडी कई सारे फंक्शन को यूज किया, filter, find index, find last index, जो भी इंपॉर्टेंट फंक्शन है इसको जो है हमने यूज किया। सो ये जो फंक्शन आपको दिख रहा है जो आप डायरेक्ट अपने प्रोजेक्ट में या आप कहीं भी अपने कोड में जो यूज कर रहे हो, तो ये फंक्शन बेसिकली कहाँ से आ रहा है, तो जो आप एरे क्रिएट करते हो उसके पास वो फंक्शन नहीं होता है, वो उसके prototype आई मीन जो कंस्ट्रक्टर prototype है उसके पास होता है। और हमने अभी कुछ देर पहले ही पढ़ के आया है कि जो prototype होता है वो एक ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टी को जो है दूसरे ऑब्जेक्ट में यूज करने के लिए हेल्प करता है। तो इसलिए जो है हम डायरेक्ट इसमें से कोई भी मेथड जो है यूज कर सकते हैं अपने एरे के रूप में। और एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, सो, जब हम एरे का लेक्चर ले रहे थे तो आपको याद होगा कि हम एरे दो तरीके से बना सकते हैं। So one is the this method और वन इज़ दी जो है हम न्यू कीवर्ड के साथ जो है जाते हैं न्यू और देन जो है एरे, और एरे के अंदर जो भी हमें एलिमेंट या लेंथ पास करना है वो हम जो है यहाँ पे पास कर देते हैं। तो ये जो है ये न्यू कीवर्ड है, ये हम कब यूज करते हैं? सो, जब हम कभी भी कंस्ट्रक्टर फंक्शन बनाते हैं और उस कंस्ट्रक्टर फंक्शन से हमें ऑब्जेक्ट बनाना हो तो हम जो है न्यू नाम का कीवर्ड यूज करते हैं और साथ के साथ उस फंक्शन को कॉल करते हैं। सो, अब ये जो एरे है अगर इसको ध्यान से देखोगे तो इसका पहला जो कैरेक्टर है वो हमारा कैपिटल है और इस पर हॉवर भी करोगे तो आपको देखो एरे और एरे कंस्ट्रक्टर दिख रहा है। सो कंस्ट्रक्टर फंक्शन का पहचान भी ये है कि वो जो पहला कैरेक्टर होगा वो कैपिटल से स्टार्ट होगा। सो, जो बिहाइंड द सीन अगर आप ऐसा ऑब्जेक्ट बनाते हो, नॉट ऑब्जेक्ट, ऐसा एरे बनाते हो तो बिहाइंड द सीन जो है वो इसी तरीके से जो है कन्वर्ट हो रहा होता है। सो, आप दोनों में से कोई भी वे जो है आप यूज कर सकते हो। सो आई होप आपको ये आइडिया लगा कि ऑब्जेक्ट जो है किस तरीके से काम करता है और ऑब्जेक्ट के अंदर prototype क्या होता है। और अगर हम एरे क्रिएट करते हैं तो एरे के लिए भी जो है prototype बनता है। सो, उस prototype के पास जो एरे का जो भी इनबिल्ट मेथड बोल दो या फंक्शन बोल दो जो हम यूज करते हैं वो हमें कहाँ से मिलता है। सो, जो आप एरे क्रिएट कर रहे हो उसके लिए जो है वो डायरेक्ट एरे नाम का कंस्ट्रक्टर को जो है कॉल करता है, आई मीन एरे नाम के कंस्ट्रक्टर फंक्शन को कॉल करता है और उसके अंदर जो है हमारा वो सारा इनबिल्ट फंक्शन होता है जिसको जो है हम अपने प्रोजेक्ट में या कहीं पे भी यूज करते हैं। सो, अगर अभी आप ये चेक कर पा रहे हो कि इनपुट डॉट प्रोटो अगर हम करते हैं तो इस एरे का जो है हमें prototype मिल गया। अब इस prototype का अगर आप prototype चेक करोगे तो अंडरस्टूड अंडरस्टूड प्रोटो, सो अभी पे जो है जो टॉप मोस्ट आपके ऑब्जेक्ट के ऊपर होता है वो ऑब्जेक्ट आपको यहाँ पे दिखेगा। सो इसमें से जो है हमने ऑलरेडी इस प्रॉपर्टी को यूज करके देखा है। सो ये हमारा जो है टॉप मोस्ट ऑब्जेक्ट होता है, इसके ऊपर कुछ भी नहीं हो सकता। सो ये हमारा जो है आइडिया हो रहा है, हमें आइडिया मिल रहा है कि ओके हमारा जो एरे बनता है वो बिहाइंड द सीन जो है ऑब्जेक्ट के रूप में जो है कन्वर्ट हो रहा था। स्टिल अगर आप इस चीज़ों को जो है एमडीएन पे सर्च करोगे, सो यहाँ पे मैं एमडीएन ओपन करता हूँ। सो JavaScript के अंदर जो भी चीज़ मैंने स्टडी किया या इन फ्यूचर स्टडी करूँगा उनका सारा एक्सप्लेनेशन जो है हमारा एमडीएन के पास ही होता है। सो एमडीएन और मैप सिंपली अगर मैं यूज करूँगा, क्योंकि मैप जो है एक हमारा एरे के इनबिल्ट मेथड है, तो अगर यहाँ पे यूज करोगे तो एक चीज़ और देखना, यहाँ पे हमें आ रहा है array dot prototype dot map. जो हमारा ये एरे है बेसिकली वो कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, उसके अंदर जो है हम prototype को यूज कर रहे हैं। आई मीन एरे के पास जो एरे कंस्ट्रक्टर फंक्शन है उसका prototype है मैप फंक्शन। और अगर इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा कि एरे नाम का वो हमारा जो है कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, उसके अंदर हमने prototype कैसे क्रिएट करते हैं वो हमने प्रीवियस वीडियो में देखा है कि डॉट prototype नाम का हमारे पास जो है प्रॉपर्टी है जिसकी मदद से हम एक नया prototype क्रिएट कर सकते हैं। और देन जो है डॉट मैप जो आपका फंक्शन है उसका नाम, सो ऑन जो है बाकी और भी फंक्शन जो है यहाँ पे आप देख सकते हो। सो prototype जो है यहाँ पे इस तरीके से डिफाइंड है। सो आप यहाँ से जितने फंक्शन हो सके उसको एक्सप्लोर करना। सो ये जो साइट है हमारा मैम M D N web docs, ये बहुत इंपॉर्टेंट साइट्स है JavaScript को लेकर। तो जो भी अपडेट या जो भी टर्म्स मैं इन फ्यूचर आपको बताऊंगा वो सारा कुछ जो है यहाँ पे आपको अवेलेबल होता है। तो कभी भी कुछ भी JavaScript को लेकर आपको कन्फ्यूजन आता है तो आप इस साइट का जो है हेल्प ले सकते हो, जहाँ पे आपको ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन मिलेगा। सो आई होप आपको एरे का prototype जो है समझ में आया होगा कि किस तरीके से जो है एरे के अंदर prototype काम करता है। सो, इस पर प्रैक्टिस कीजिए, जितना यहाँ पे फंक्शन है उसको जितना एक्सप्लोर कर सकते हैं एक्सप्लोर कीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में जो है इनसे आगे के टर्म्स के बारे में जो है बात करेंगे।